सची काल किसानवीरो मैं जीनियर गुरुम्द सिंग किसानवीरो आज एक जही जानकरी मैं संजी कर रहे हैं स्वीड़ के वेच क्योंकि पहला जो अपना मोसम चाल रहा सी चो ने वास्ते बहुत न कोल सी आज तो एक कपता पहला ता बहुत सारे किसानवीरो ने चो ने दे हल्दी रोग वास्ते कोई सप्रेणी की थी करन दे कोई जरूरत मिनी सी क्योंकि मोसम साब सी ते अगर नमी काटून दी नीचे पानी काटून दाद हल्दीरा रोग आना मिनी सी ते इनना हल्दीरा रोग आया मिनी पर बाद वेच तेन चार देन लगातार वर्खा उन करके थोड़ा बहुत हल दिया रोग आ चुका चोने वेच जो चोने पकंदे किनारे दे उपपर पहरे वेड़ने रोग दे पकंदे किसे और इस उपपर किसे थराने कोई सप्रै कामजाब नहीं है कोई भी ड्रमी चख के कोई सप्रै पागे कोई अपर सलफेड एस समय करणदी लोड नहीं ना एस समय आपनों उसदा कोई बेनिफिट हैगा उस्तो बाद दूजी गाल करिए जेड़े चुने थोड़े पशेत्रे ने अजे निस्तरे वे ने दोदा बनना है दाना बनना है उसनू अपन इस समय स्प्रे करके रोख सकते क्योंकि अग्याउन वाला मौसम नमी बहुत ज़्यादा है सबतो पहल सबता उसदे वेच पाणी बाहँत काट करदेऊ थीक है जिन्ना वेच जो पक्कन वालेए ने ता तो तíसी पाणी बांधी करदेऊ क्योंकि पाणी करके ये ज़्यादा बदेगी ते जेकर आपस ये ला A के वेच चलेगे कि अंग्यादा नुक्सान ज़्यादा हो 500 ग्राम कॉपर सिलफेट जहां कॉपर हाइड अकसाइड नो 200 लिटर पाने दिवेच पाके शिड़का कर सकतेजे जहां फर 400 मिली लिटर गलेलियो वे 18.7 ऐसी इस दा शिड़का कर सकतेजे इही जो आउन वाली हल्दी है उस दी रोक्ताम वास्ते बहुत वदियां जो दुबाई है पर जो हल्दी आ चुकी है उस ना दा कोई भी रोक्ताम है नि किसानवीर जो हो चुका है बहुत काट एरिगे विच हल्दी आई बहुत काट मात्रा वे चाहिए ता इनना ज्यादा जान राखनन एकवरी ये सप्रे कर देन आज दी ये वीडियो बेच एन ही जान करी तानवाजी